हेलो बच्चों, हेलो सार आज हैं क्या कहते हैं? बीज में इनको रेजी में क्या कहते हैं? प्रेज सार ऐसी संख्या जो P upon Q के रूप में लिखी जाती है उसे भिंज कहते हैं जैसे चार पटा पाँ, छे पटे दो, दीज पटा आठ, आज दि यह उसाए अंस, और यह नीचे का? हाद समझना है हाद कौन बताएगा? हम एक लोग रेज़ कर दो क्या बताना है? हैसी संख्या जो P upon Q के रूप में लिखी जाती है उसे भिंज कहते हैं जैसे पी upon Q के रूप में लिखी रती है उसे भिंज कहते हैं जैसे? तीन बते, चार्ट, चार्ट, चार्ट बते आज दो बते, आज चार्ट बेरी बूट, बैट लोग दूसरा कुछ दे प्रेवड लोग एसी ही संख्या जो पी बते Q के रूप में लिखी जाती है उसे भिंज कहते है 4, 5, 8, 10, 9 अज भिंज कहते हैं आज हम लोग बिंचों को चित्रों के रूप में बिशिटर करते हैं यह है उपर वाला हांस और नीचे वाला हर हर में कितने हैं? 6 यह कितने कोने? 6 इस कितने कोने? 6 और करलों कितने कोने? 4 प्राओ ज domestic हो प्राओ शो झी पूचारा चार्च अचारर शॉचार अजया है को फ्राइ ने है है कि अचार लगा को शॉचार स्वाओ लगा बूबुो अचार व्र्ष्टवा अगाओ लुबुबू पूछो सवाल ये क्या करते हैं एक खाने कलर हो रहे हैं दो खाने हैं तो उसमें से एक खाने कलर हो रहे हैं अपको रहे हैं तो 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 रहे हैं में और ऑप्ता आपने। लिए आपने में दूर्ण करूए अरुँको अपनें आपनेव अजय कुला आपने आपने में आपने पुलाए हर इत के रूम में एट लिखा है, इस के रूम में पाँच लिखा है पाँज कलरने है, रहा है, ठाखाने कितने है, आठ, अर कलर कितने करने है, पाँच, पलंग करो दो दो चार पाँ तेक लेंडों के? पाँ बहुत दिया बाइब जो